Hello hello welcome to the video. इस वीडियो में हम कम्प्लीटली डिस्कस करने वाले हैं M P P V N F T, जो कि वेटनरी और फिशरी के लिए जो टेस्ट होता है, जो कि खास करके एम पी के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है। जिसको भी वेटनरी में एडमिशन लेना है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है ये। स्टेट लेवल के एंट्रेंस एग्जाम है। इसके बारे में हम सब कुछ पता करेंगे इस वीडियो में। पूरा वीडियो देखना, Eligibility Criteria बताऊंगा, exam pattern, syllabus, application process, कैसे एडमिशन होता है और वहाँ पर कितनी फ़ीस लगती है, सेमेस्टर वाइज कितनी फ़ीस होती है, पूरा कितना पैकेज है, कितना फ़ीस लगेगी टोटल पाँच साल में। और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं और इसके ओल्ड पेपर कहाँ पर मिलेंगे, पुराने पेपर कहाँ पर मिलते हैं, इसकी COUNSELLING कैसे होती है, पूरी की पूरी जानकारी देने वाला हूँ। कितनी सीट्स है, ओबीसी में कितनी सीट है, जनरल में कितनी सीट है, एससी एसटी में कितनी सीट्स है, स्कॉलरशिप मिलती है कि नहीं मिलती है, सब कुछ बताऊंगा आपको इस वीडियो में पीवी एंड एफटी के बारे में। M P P V N F T का एक कॉम्प्रहेंसिव गाइड है ये वीडियो, तो आप लोग इसको शेयर भी कर सकते हैं। जितने भी लोग देख रहे हैं वो लोग शेयर कर सकते हैं कि आपके जो भी रिलेटिव्स हैं उनको भी शेयर कर सकते हैं, जिनको भी डाउट है वेटनरी के बारे में, कैसे एडमिशन होता है, क्या होता है। एमपी स्टेट में खास करके जो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये वीडियो है, बिकॉज काफ़ी सारे बच्चे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि M P P V N F T का एंट्रेंस एग्जाम कैसा होता है, उसमें किस तरीके से सिलेक्शन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो ऑफिशियल साइट्स है जो आपको पता होना चाहिए अगर आप एडमिशन लेने जा रहे हैं वेटनरी में, तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ये देखिए, ये जो व्यापम की साइट है, इसको बोलते हैं व्यापम की साइट। ये जो व्यापम की साइट है इस पर आपको रेगुलरली विजिट करना है, बिकॉज यहाँ पर इस तरीके से टेस्ट का नोटिफिकेशन आता है। जैसे ही आपको पता चलता है कि वेटनरी का टेस्ट होने वाला है, वेटनरी का एंट्रेंस एग्जाम होगा, तो सबसे पहले इस व्यापम की साइट पर आपको जाना है। व्यापम की साइट का जो ईमेल है, जो वहाँ पर जो एड्रेस होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। व्यापम आप जैसे ही टैप करेंगे तो वहाँ पर इस तरीके से आपका इस तरीके से वेबसाइट खुल जाता है व्यापम का, और यहाँ पर इस तरीके से लेटेस्ट अपडेट्स में आपको पी वी एन एफ टी का नोटिफिकेशन आ जाता है। तो आपको इस वेबसाइट को नोट कर लेना है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि किस तरीके से आप जो है, ये पहली वेबसाइट हो गई व्यापम की वेबसाइट। दूसरी वेबसाइट मैं आपको बता दूँ, दूसरी वेबसाइट होती है क्रिस्प ऑनलाइन। क्रिस्प ऑनलाइन ये जो वेबसाइट है ये भी आपको पता होना चाहिए, बिकॉज ये जो वेबसाइट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप COUNSELLING करते हैं, ठीक है। इसके अलावा व्यापम की जो वेबसाइट है यहाँ पर आपको ओल्ड पेपर भी मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर ये जो ओल्ड पेपर्स हैं, ये जो ओल्ड पेपर्स है ये भी आपको एक्सेसिबल हो जाते हैं। ये देखो, ये जो ओल्ड पेपर लिखा हुआ है ना, मैं उसको थोड़ा जूम कर देता हूँ आप लोग के लिए। ये देखिए, ये देखिए, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि ये जो ओल्ड पेपर है, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, मैं आपको यहाँ पर जूम करके दिखाता हूँ कि व्यापम की साइट पर आपको ओल्ड पेपर कहाँ पर मिलते हैं।
तो ये जो ओल्ड पेपर आपको यहाँ पर सेक्शन दिख रहा है, ये देखिए, ये जो ओल्ड पेपर दिख रहा है ना, यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे व्यापम की साइट पर जा करके, व्यापम की साइट पर जाएंगे, वहाँ पर ओल्ड पेपर पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से यहाँ पर ओल्ड पेपर दिख जाएंगे। 2017, 16 जितने भी आपको पेपर्स हैं यहाँ पर सारे के सारे अवेलेबल हो जाएंगे, ईयर वाइज यहाँ पर दिए हुए हैं। तो ये काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन है आप लोग के लिए, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया ओल्ड पेपर कहाँ पर मिलेंगे PVNFT के। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ये जो तीसरी साइट है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है Nanaji Deshmukh veterinary science animal husbandry, जो हमारी जो यूनिवर्सिटी है जो नानाजी देशमुख की, वहाँ पर आपको जाना है और वहाँ पर आप रेगुलरली अपडेट्स होते रहते हैं। जो भी जो भी कुछ इन्फॉर्मेशन आती है PVFT से रिलेटेड वो भी यहाँ पर अपडेट होती रहती है। तो तीन चार साइट मैंने आपको बता दी है अभी तक। सबसे पहले आपको व्यापम की साइट बताई है, दूसरा मैंने आपको बताया कि व्यापम की साइट पर आपको ओल्ड पेपर मिल जाते हैं, तीसरा मैंने आपको बताया क्रिस्प ऑनलाइन, जहाँ पर कि क्रिस्प ऑनलाइन, ठीक है, CRISP, crisp online, crisp online पर आपको जाना है अगर आपको COUNSELLING करनी है। PVFT का आपने टेस्ट दे दिया है, उसके बाद यहाँ पर COUNSELLING होगी। इसके बाद आपको Nanaji Deshmukh veterinary science university Jabalpur, यहाँ पर भी आपको जाना है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है। इसके बाद मैं आपको कुछ और फैक्ट्स बताता हूँ जो कि इस एग्जाम से रिलेटेड है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से, ये देखो, ये है व्यापम की वेबसाइट और यहाँ पर आप जैसे ही आते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें देखने मिलती है। यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं रूल बुक लिखा हुआ है, एग्जाम शेड्यूल लिखा हुआ है, काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई है। तो आप यहाँ पर आ करके अपना जो PVFT एग्जामिनेशन है उसके पुराने पेपर देख सकते हैं, 2017, 18, हर ईयर सारे साल के पेपर यहाँ पर अवेलेबल है। आप किसी पर भी क्लिक करेंगे, जैसे मैं यहाँ पर 2020 का पेपर देखना चाह रहा हूँ, मैं 2020 पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर आ करके मैं PVNFT exam select करूँगा। तो यहाँ पर इसका जो पूरा PDF है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा मेरे पास, कौन कौन से पेपर्स आते हैं। अब मुझे इसकी आंसर की चाहिए तो आंसर की भी यहाँ पर अवेलेबल रहती है। अगर आप साइट के ऑप्शन में देखेंगे तो आपको आंसर की भी अवेलेबल हो जाती है। तो इस तरीके से आपको हर साल के पेपर मिल जाते हैं। दूसरी बात दूसरी बात मैं आपको बता दूं, क्रिस्प ऑनलाइन मैंने आपको बता दिया, क्रिस्प ऑनलाइन जो एक वेबसाइट है ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। जब आप COUNSELLING करेंगे तो आपको क्रिस्प ऑनलाइन पे आपकी COUNSELLING करवानी है MP PVNFT की। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जो हमारा NDVSU university है, वेटनरी की जो यूनिवर्सिटी अपने अपना जो मध्य प्रदेश है यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर जो NDVSU की जो साइट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि किस तरीके से BVSc ने जो वेटनरी का कोर्सेज में एडमिशन कैसे होता है। तो यहाँ पर जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो है सेवनटीन ईयर्स, आपको मिनिमम सत्रह साल का होना चाहिए और साथ ही साथ में आपके पास जो है ट्वेल्थ ट्वेल्थ पास की डिग्री होना चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीट मैट्रिक्स भी दिया हुआ है इन लोगों ने, एडमिशन कैपेसिटी कितनी है। तो अभी टू टोटल जो सीट्स है वो two hundred one, two hundred one seats है अपने पास। महू में सिक्सटी सेवन सीट्स है, रीवा में सिक्सटी सेवन और जबलपुर में सिक्सटी सेवन सीट्स है। तो तीन Colleges है इसके वेटनरी के, मतलब जबलपुर, महू और रीवा में, ठीक है।
B V S C and H जो कि फाइव एंड हाफ ईयर का कोर्स है, मतलब साढ़े पाँच साल का कोर्स है, तो इसमें ये डिस्ट्रीब्यूशन है। आई होप से आपको दिख रहा हो यहाँ पर, ठीक है। ये जो S C, S T, O B C तीनों का जो डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये आप चेकआउट कर सकते हैं। इसकी official website N D V S U, N D V S U पर ये डला हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़ीस कितनी लगती है। तो फ़ीस के बारे में भी आपको बता देता हूँ मैं। अगर आप डिप्लोमा का भी सर्च करेंगे तो वो भी यहाँ पर देखो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि जबलपुर में कॉलेज है, महू में, रीवा में, मुरैना में कॉलेज है, तो इसकी भी टोटल डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया हुआ है। अब मैं आपको बात करता हूँ फ़ीस के बारे में कि फ़ीस कितना लगता है B V S C and H में कितना फ़ीस लगता है पाँच साल में। तो देखो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है B V S C and H fees structure for the batch admitted inter two thousand twenty two twenty three, मतलब कि अभी जो आने वाले बैचेस हैं उनको कितना फ़ीस लगना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप एनआरआई कोटा से आते हैं तो आपको ज़्यादा फीस लगेगा, अगर आप एक फ्री सीट पे आते हैं तो आपको कम फीस लगेगा। मतलब कि अगर आप इंडिया के बाहर से यहाँ पर वेटनरी करने आते हैं तो आपको ज़्यादा फीस लगता है, अराउंड फाइव लाख। बट अगर आप इंडियन हैं और आप M P P V N F T के थ्रू आते हैं तो आपको सेवेंटी थ्री थाउजेंड फीस लगता है फर्स्ट ईयर में। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं seventy three seventy three thousand first year में। इसके बाद सेकेंड ईयर में sixty six thousand, third year में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, फोर्थ ईयर में आपको नाइन्टी फाइव थाउजेंड लगता है और फिफ्थ ईयर में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। इसके अलावा ये देखो ये जो पूरा फीस स्ट्रक्चर है यहाँ पर दिया हुआ है और कितना फीस लगता है मैंने आपको बता दिया। फ्री सीट के लिए जनरली इतना सीट लगता है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि हॉस्टल फीस अलग होता है। हॉस्टल फीस भी आपको यहाँ पर मेंशनड है। फर्स्ट ईयर में ट्वेल्व थाउजेंड, सेकेंड ईयर में ट्वेल्व थाउजेंड, इस तरीके से आपका पाँचों साल का हॉस्टल फीस भी लगता है। इसके अलावा आपको स्कॉलरशिप कौन कौन सी मिलती है तो उसके बारे में आपको बता दूं, जो हमारा N D V S U college है यहाँ पर आपको पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप मिलती है O B C, S C और एस टी कैंडिडेट्स के लिए। तो जो भी O B C, S C और एस टी है उनको फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड स्कॉलरशिप मिलती है। अप्रॉक्सीमेटली आप मान सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड मतलब पचास हज़ार की स्कॉलरशिप आपको मिलती है। और इसके अलावा मेधावी छात्र योजना जो है, मेधावी योजना के छात्र जो भी है वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, उनको भी पूरी फीस वापस आ जाती है। तो स्कॉलरशिप प्रोग्राम अवेलेबल है, आपको स्कॉलरशिप मिलेगी अगर आप O B C, S T, S T के बिलोंग करते हो तो। तो यहाँ पर आपको काफ़ी एक हेल्प मिल सकती है। फ़ीस के बारे में आपको बता दिया, सीट स्ट्रक्चर मैंने आपको बता दिया, एडमिशन कैसे होता है वो भी बता दिया आपको P V F T examination के थ्रू। P V F T examination का एक तरीके से पैटर्न क्या है तो वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जो आपका P V F T examination यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने पेपर खोला था तो यहाँ पर खुल चुका है। देखो ये P V F T examination का पेपर है। इसमें टोटली अगर आप देखेंगे तो इस तरीके से फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के पेपर आते हैं। इसके लिए आपको जो स्टडी करनी है वो कहाँ से स्टडी करनी है, जो आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ है बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। इलेवंथ और ट्वेल्थ के जो पेपर्स है, प्रीवियस ईयर पेपर अगर आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसमें जो टोटल क्वेश्चंस आते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल जो है हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, ये देखो नाइन्टी नाइन और ये हंड्रेड क्वेश्चन, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं। और इन हंड्रेड क्वेश्चंस में से आपको मिनिमम स्कोर करना पड़ता है सेवेंटी के ऊपर। अगर आपका स्कोर सेवेंटी के ऊपर होता है तो जनरली आपका सिलेक्शन हो ही जाता है। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको सेवेंटी प्लस स्कोर करना पड़ेगा, और अगर आप O B C, S C, S T से बिलोंग करते हैं तो सिक्सटी फाइव या सिक्सटी तक स्कोर रहेगा तो भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो ये मिनिमम कट ऑफ रहता है, बट वो डिपेंड करता है कि किस साल कैसा पेपर आ रहा है। अगर पेपर ज़्यादा टफ आता है तो कट ऑफ कम हो जाता है, पेपर ईजी आता है तो कट ऑफ बढ़ जाता है। तो ये जनरली पैटर्न रहता है। आपको इलेवन ट्वेल्थ का फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ना पड़ता है। यहाँ पर जो भी आपने नीट के लिए प्रिपरेशन में पढ़ा है, एम बी बी एस की प्रिपरेशन में पढ़ा है, वही यहाँ पर आपको काम आ जाएगा। तो इस तरीके से एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक और बात बता दूँ कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग जो है बिल्कुल नहीं होती है। तो ये एक अच्छा पॉइंट है, आप लोग अच्छे से स्कोर कर सकते हैं अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी है तो। तो ये जो व्यापम की वेबसाइट है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। यहाँ पर आपको ओल्ड पेपर मिल जाएगा, रूल बुक मिल जाएगी, एग्जाम शेड्यूल मिल जाएगा, कब एक जनरल एग्जाम कब होता है, पी वी एफ टी का जनरल एग्जामिनेशन। देखो इसका जो एग्जामिनेशन है उसका एडवर्टाइजमेंट आ जाता है मई के मंथ में। इसका फॉर्म सबमिट करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलता, पंद्रह बीस दिन मिलते हैं। तो आपको पंद्रह बीस दिन में अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है। जनरली ये मई के बाद जून में, जून में इसका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है, तो आपको जून में आपका इसका एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। इसके अलावा आपको यहाँ पर फिर टेस्ट फीस कितना रखता है, कितना फ़ीस लगती है इसके। जनरली जो एप्लीकेशन फॉर्म होता है, जो फॉर्म भरने की जो फ़ीस होती है वो एस सी एस टी और ओ बी सी वालों के लिए दो सौ होती है, और जो जनरल के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए चार सौ फीस होती है, फोर हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। इसके अलावा जो exam date है, देखो जैसे कि लास्ट ईयर ट्वेंटी एट जुलाई को एग्जामिनेशन होता है, ट्वेंटी एट जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को एग्जामिनेशन हुआ था। तो इसी तरीके से ये एग्जामिनेशन होता है पी वी एफ टी का। इस पर आपको काफ़ी ध्यान देते रहना है, वेबसाइट को विजिट करते रहना है, तो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके एडमिशन के लिए, ठीक है। आई थिंक सो मैंने आपको सारे पर्सपेक्टिव बता दिए हैं। जैसे ही आप एग्जामिनेशन दे देंगे उसके बाद आपको क्रिस्प ऑनलाइन, ये जो वेबसाइट है crisp online services dot com, यहाँ पर आप जैसे ही आएंगे तो आपको यहाँ पर कमिंग सून जो है इसकी जगह आपको काफ़ी सारे नोटिफिकेशन दिखेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आके COUNSELLING कर सकते हैं। जैसे आपने एग्जामिनेशन दे दी फिर COUNSELLING शुरू होती है, तो यहीं पर पूरी COUNSELLING होगी। COUNSELLING की साइट है क्रिस्प ऑनलाइन, ठीक है। तो आपको तीन चार वेबसाइट मैंने आपको बता दी, व्यापम, क्रिस्प ऑनलाइन और अपनी एन डी वी सी यू की वेबसाइट। तो तीन वेबसाइट आपको रेगुलरली विजिट करनी है अगर आपको पी वी एफ टी का एग्जामिनेशन अच्छे से देना है तो, ठीक है। आई थिंक सो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप लोग बिल्कुल कमेंट में पूछ सकते हैं। I hope so I covered all the aspects. Thank you so much. आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं कंटेंट बनाते रहता हूँ आप सभी लोग के लिए। Thank you so much.